चलो <clears throat> दिख रहा है, पेंट ब्रश दिख रहा है, वो स्क्रीन दिख रहा है ओम जी? स्क्रीन दिख रहा है? ओम कुमार, ओम कुमार, सेट theory आपका कंप्लीट हो गया था। एक्सरसाइज हम लोग करेंगे 2.1। 2.1 में जो पढ़ना है वो cartisian product पढ़ना है। ए सिंबल है cartisian product का और एक्सरसाइज 2.1 लाइन बाय लाइन बना लेना है। तो यहाँ पर तुम्हारे पास क्या है कि एक cartisian product क्या है यह जानना तुमको जरूरी है। अब cartisian product है क्या, तो ए एक सेट है जिसका सदस्य है 1 2 3 और बी एक सेट है जिसका सदस्य है ए और बी। अगर यहाँ पर ए क्रॉस बी किया जाए तो वन ए होगा, वन बी होगा, टू ए होगा, टू बी होगा, थ्री ए होगा और थ्री बी होगा। यही बी क्रॉस ए किया जाए इसका मतलब हो जाएगा A one, A two, A three, B one, B two, B three. यानी यहाँ पर ए क्रॉस बी या बी क्रॉस ए, ये आपका क्रॉस जो वर्ड है ये आपको समझाया गया। ये क्रॉस के जो पहले होता है एंटीसीडेंट कहलाता है और ये क्रॉस के बाद कॉन्स्टिट्यूएंट कहलाता है। यानी ये क्रॉस करने वाला होता है, ये क्रॉस करता है। इसी ढंग से सोचिए कि अगर A is equal to one two होता और B is equal to A B C होता, तो यहाँ पर ए क्रॉस बी करते तो आपका वन ए होता, वन बी होता, वन सी होता, टू ए होता, टू बी होता और टू सी होता। यही बी क्रॉस ए करते तो पहले A one A two, B one B two, C one C two, ये आराम से तुम्हारे पास हो जाता। अब देखो कि क्रॉस में सारा डायरेक्ट होता है, यानी जितनी फार्मूला होती है सब डायरेक्ट होती है। जैसे number of A cross B, तो यहाँ पर हो जाएगा number of A into number of B. जैसे ए के पास तीन एलिमेंट था, बी के पास दो एलिमेंट था, तो ए क्रॉस बी के पास कितना एलिमेंट होगा? तो यहाँ पर तीन दूना छह, गिनो एक दो तीन चार पांच छह, यानी यहाँ पर number of A cross B cross अगर सी भी रहेगा तो हो जाएगा number of A, number of B और नंबर ऑफ सी। इसी ढंग से अगर A cross B union C रहता है तो सर ने बता दिया है कि क्रॉस में सब फार्मूला डायरेक्ट होता है, यानी A cross B union A cross C, यानी यूनियन रहेगा तो यूनियन होगा। इसी ढंग से A cross B intersection C है तो यहाँ पर तुम्हारे पास हो जाएगा A cross B intersection A cross C. इसी ढंग से अगर A cross B difference C है तो यहाँ पर हो जाएगा A cross B difference A cross C. यानी क्रॉस के केस में सारे फार्मूला डायरेक्ट होते हैं। अगर ऐसे रहता है कि ए सबसेट है बी का और सी सबसेट है डी का, अर्थात यहाँ पर भी करेंगे ए क्रॉस सी तो यहाँ पर सबसेट हो जाएगा बी क्रॉस डी का। यानी सारे के सारे फार्मूला डायरेक्ट होते हैं। ए टू जेड फार्मूला आपके डायरेक्ट होते हैं। यह बात बिल्कुल आपको करने आ गया है। सेट theory कंप्लीट होने के बाद cartesian product स्टार्ट होता है, यानी रिलेशन फंक्शन का इंट्रोडक्शन होता है। एक्सरसाइज 2.1 में आपको बताया गया। अब इससे तुम्हारे पास लाइफ में काफी एप्लीकेशन है जिसे तुम इसको यूज कर सकते हो। यानी नंबर ऑफ फैक्टर, जैसे मान लिया जाए कि 12 में कितना फैक्टर होगा, तो इसकी प्राइम फैक्टर पहले कर दीजिए। तो यहाँ पर दो छक बारह हो गया, फिर दो से काटेंगे, यानी इस 12 को आप लिख सकते हैं दो के पावर दो और तीन के पावर एक। यानी यहाँ पर दो के पावर जीरो, दो के पावर वन और दो के पावर दो इसमें लिख सकते हैं। और इसकी cartisian product कर देंगे थ्री के पावर जीरो, थ्री के पावर वन। तो एक होगा, ये दो होगा, ये चार होगा। यहाँ पर क्रॉस करेंगे तो एक होगा और तीन होगा। गुना करके कर लीजिए, एक में एक से गुना करेंगे तो एक होगा, एक में तीन से गुना करेंगे तो तीन होगा, दो में एक से गुना करेंगे तो दो होगा, और दो तिहाई छह होगा, यहाँ पर चार होगा और चार तिहाई बारह होगा। ऑर्डरिंग में लिख दीजिए, फैक्टर आपका आ जाएगा। यानी वन होगा, टू होगा, थ्री होगा, फोर होगा, सिक्स होगा और ट्वेल्व होगा। यानी अगर ये तो फैक्टर निकालना आ ही गया और नंबर ऑफ फैक्टर कितना होगा तो यहाँ से गिनिए एक दो तीन, तीन इसका है और दो इसका है, तो तीन दूना छह, गिनिए छह वो फैक्टर हो जाएगा। इसकी सम ऑफ फैक्टर की बात करेंगे तो इसको आप जोड़ दीजिए और इसको जोड़ के मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो दो दूना चार, दो छह एक सात हो गया, यहाँ पर सात हो गया, तीन एक चार, यानी सचों को अट्ठाईस इसकी सम होगी।
क्या सर?
अट्ठाईस इसकी सम हो गई। अब जोड़ के देखिए, दो एक तीन, तीन तीन छः, छः चार दस, और दस और छः सोलह, और बारह जोड़ेंगे तो अट्ठाईस होगा। तो ये इसका एप्लीकेशन हुआ जो तुमको एप्लीकेशन को जानना है। तो हम लोग को कैसे काम करना है यह बात को आपको यहाँ पर समझाया गया। अब एक्सरसाइज को हम लोग लाइन बाय लाइन क्वेश्चन को हम लोग कर देंगे। अगर इतना क्वेश्चन जानते हैं तो उसमें दस क्वेश्चन है, ये दसों क्वेश्चन को आप लाइन बाय लाइन कर सकते हैं। तो दसों क्वेश्चन को आप लाइन बाय लाइन बिल्कुल कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत आपकी नहीं होगी। अब हम लोग क्वेश्चन करेंगे, एक्सरसाइज 2.1 का क्वेश्चन करेंगे। ठीक है, निकालो पहला क्वेश्चन, बोलो पहला।
If x by three plus one.
यहां पर क्वेश्चन है तुम्हारे पास, if x by three plus one comma y minus two by three equal five by three comma one by three. X Y की वैल्यू निकालना है, तो ऑर्डर पेयर के अनुसार ये इसका इक्वल होगा और ये वाला इसका इक्वल होगा। Means x plus three plus one equal to five by three हो गया, यानी एक्स बराबर five by three minus one, यानी एक्स बराबर हो गया यहाँ पर टू बाई थ्री। और यहाँ पर तुम्हारे पास y minus two by three equal to one by three हो गया, यानी y equal to one by three और टू बाई थ्री जोड़ देंगे तो थ्री बाई थ्री कट जाएगा तो वन, यानी x का वैल्यू टू बाई थ्री हो जाएगा और y की वैल्यू वन हो जाएगा। यानी cartisian product में ऑर्डर पेयर को देखते हैं, पहला वाला पहला का इक्वल होता है और दूसरा वाला दूसरा का इक्वल होता है। क्वेश्चन नंबर वन तुम्हारा यही है। Question number two, if the set A has three element, A के पास यानी नंबर ऑफ ए के पास तीन एलिमेंट है, और बी के पास जो एलिमेंट है वो थ्री फोर फाइव है। तो कह रहा है कि find the number of A cross B. तो number of A cross B बराबर अभी फार्मूला बताए हैं कि सारी फार्मूला डायरेक्ट होते हैं तो number of A into number of B हो जाएगा। और ए के पास तीन एलिमेंट है, दिख रहा है, और बी के पास तीन चार पांच, ये भी तीन एलिमेंट है, तो मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री थ्री जा नाइन हो जाएगा।
सर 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 आप बोलिए ए के पास थ्री एलिमेंट है तो सर ए का मिला के मेरे पास तब तो एक ही एलिमेंट ना है सर।
बोलिए, नंबर ऑफ ए न लिखा हुआ है, नंबर ऑफ ए लिखा हुआ है, लिखा हुआ है प्रश्न में कि ए है थ्री एलिमेंट। अब ये तीन एलिमेंट में कौन है, ए बी सी है कि क ख ग घ है कि एक्स वाई जेड है, क्या है ये नहीं है पता है, लेकिन तीन एलिमेंट है।
अगर सर बी पाँच रहा तो
तो पंद्रह हो जाएगा।
बी यहाँ पर तीन पचे पंद्रह हो जाता है, ये भी तीन है तो तीन तिहाई नौ हो जाता है। ये फॉर्मूला आपको बताया गया है कि डायरेक्ट होता है। क्वेश्चन नंबर आपका थ्री है, जी के पास एलिमेंट है सेवन और एट, और एच के पास एलिमेंट है फाइव फोर टू। अब करना है तुमको पहले जी क्रॉस एच, आराम से हो जाएगा। क्या हो जाएगा बोलो, सेवन फाइव, फिर क्या हो जाएगा सेवन फोर और सेवन टू। उसी ढंग से हो जाएगा eight five eight four eight two. यहां पर एच क्रॉस जी करना है तो five seven five eight, four seven four eight,
six seven six
यहां पर टू है
अच्छा टू है two seven two eight
two seven two eight हो जाएगा। है? क्वेश्चन नंबर फोर कह रहा है कि state whether each of the following statement are true या फॉल्स। कौन ट्रू है कौन फॉल्स है ये बताना है। If the statement is false rewrite the given statement correctly. अगर वो गलत लिखा हुआ है तो उसको सही लिख दीजिए। पहला क्वेश्चन कह रहा है कि if P यहां पर एम कॉमा एन है, and Q, यहाँ पर एन कॉमा एम है और पी क्रॉस क्यू करना है। तो क्लियर बात है कि एम एन पहले सही लिख दो, एम एम एन एन और एन एम होगा। तो इसमें कह रहा है एम एन और एन एम तो हो सकता है, क्योंकि एम एन भी हो रहा है और यहाँ एन एम भी हो रहा है। क्वेश्चन नंबर टू तुम्हारे पास कह रहा है कि A and B non empty set है और ए क्रॉस बी भी नॉन एम्प्टी सेट है, ऑर्डर पेयर दिया हुआ है एक्स वाई। तो यहाँ पर एक्स जो होगा वो एलिमेंट होगा ए का और वाई एलिमेंट होगा क्या का, बी का, और ये भी सही है। तीसरी करना है तुम्हारे पास, ए is equal to है वन टू और बी is equal to है थ्री फोर। यहां निकालना है A cross B intersection phi. तो पहले बी इंटरसेक्शन फाई करेंगे तो पता होना चाहिए कि फाई हो जाएगा, और यहाँ क्रॉस ए से कर रहा है ए क्रॉस फाई तो रिजल्ट हो जाएगा फाई, यानी ये भी स्टेटमेंट सही है। अब ये भी स्टेटमेंट आपका सही है। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर कर लिए थे चार तक, चार के बाद question number five, if A is equal to minus one one है तो इसको कह रहा है कि फाइंड कीजिए A cross A cross A को, यानी इसका पहले माइनस वन को माइनस वन से पहले गुना करना होगा, क्या हो जाएगा माइनस वन माइनस वन, फिर हो जाएगा माइनस वन वन, फिर हो जाएगा वन माइनस वन, फिर हो जाएगा वन वन। अब जो रिजल्ट आया उसको फिर से गुना करना है, यानी माइनस वन और ये वाला था, ये पहले इसको लिख देंगे चारों को। तो इसको फिगर से बना दोगे तो खूब बढ़िया बन जाएगा। वेन डायग्राम से बना दो। माइनस वन वन, फिर इसको गुना कराना है किससे? माइनस वन वन से। यहाँ पर भी किससे गुना कराना है? माइनस वन वन से। यहाँ पर तीसरी पारी खेली, ये माइनस वन वन, यहाँ पर भी माइनस वन वन, यहाँ पर भी आपका माइनस वन वन और यहाँ पर भी माइनस वन वन। तो यहाँ पर आप मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा? Minus one minus one minus one. अगला क्या हो जाएगा? Minus one minus one one, ये हो गया। फिर हो जाएगा ये ये ये, तो यानी हो जाएगा minus one one minus one. फिर क्या हो जाएगा? माइनस वन वन वन। फिर क्या हो जाएगा? इस कंप्लीट हो गया चार। यहाँ पर हो जाएगा one minus one minus one, फिर हो जाएगा वन माइनस वन वन, फिर हो जाएगा वन वन माइनस वन, यहाँ हो जाएगा वन वन वन, यानी टोटल आठ बनेंगे। आगे करना,
सर एक और बार समझा दीजिए थोड़ा प्रॉब्लम हो
यहाँ पर माइनस वन है, वन है, ये दो, ये फिर से ही करवाया इसी से, तो माइनस वन वन हो गया, यहाँ पर भी माइनस वन वन हो गया।
हम्म। हम्म।
अब फिर ही करवाया तो माइनस वन को माइनस वन वन से किया, यहाँ वन को माइनस वन वन से किया, ये भी वन को माइनस वन वन से किया। तो पहला ए वाला लाइन लिखे हैं, लिखे हैं, फिर यहाँ से ए वाला लाइन जाएगा, हैं, फिर यहाँ से ए वाला लाइन जाएगा, फिर यहाँ से ए वाला लाइन जाएगा, होते चला जाएगा, कोई दिक्कत? क्वेश्चन नंबर सिक्स तुम्हारा कह रहा है कि ए क्रॉस बी दिया हुआ है, तो ए जो होता है पहला एलिमेंट होता है, अब बी इसका दूसरा एलिमेंट होता है। तो यहाँ पर दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है सुनो, A X A Y B X B Y. तो ए और बी फाइंड आउट करना है तो ए के साथ कौन कौन एलिमेंट है? एक ए है और दूसरा एलिमेंट कौन है? बी। बी के साथ कौन कौन एलिमेंट है बताओ? एक्स और वाई ना है।
हाँ सर।
क्या बताए तुमको कि पहला वाला जो होता है पहले वाले के साथ होगा। पहला वाला एलिमेंट कौन कौन है? ए ए है, बी बी है, तो एलिमेंट तो एक ही बार लिखाएगा। दूसरे वाले के पास कौन कौन है जल्दी बताओ? एक्स है वाई है। हम्म, अगर ये घर में होता तो ये ए होता, ये बी होता, यहाँ पर एक्स वाई होता, बोलो ये वाला ए होता, ये वाला क्या होता? बी। मल्टीप्लाई ऐसे ऐसे कर रहा है, बोलो हाँ चाहे ना। अब आगे कर रहे हैं। Question number seven, A is equal to तुम्हारे पास दिया हुआ है one two, B is equal to है वन टू थ्री फोर और सी is equal to दिया हुआ है फाइव सिक्स और यहाँ पर डी is equal to दिया हुआ है five six seven eight. Verify करना है, क्या करना है? तो हम तो बोल ही किए हैं कि फॉर्मूला डायरेक्ट होता है, A cross B intersection C बराबर क्या होता है फॉर्मूला जल्दी बताओ। ए क्रॉस बी हो जाएगा, यहाँ इंटरसेक्शन है तो इंटरसेक्शन हो जाएगा, यहाँ पर ए क्रॉस सी हो जाएगा, होगा कि नहीं होगा? है? अगर वेरीफाई करना है तो ए के पास एलिमेंट क्या है? वन और टू है, यहाँ क्रॉस है, बी इंटरसेक्शन सी, बी और सी में कोई कॉमन नहीं है, बी और सी में कोई कॉमन, तो यहाँ पर फाइव हो गया, यानी इधर का रिजल्ट फाइव हो गया। अब ए क्रॉस बी कराएँगे, क्या करेंगे? तो ए क्रॉस बी कराएँगे तो यहाँ पर आपका हो जाएगा वन वन, यहाँ पर हो जाएगा वन टू, यहाँ हो जाएगा वन थ्री, यहाँ हो जाएगा वन फोर होगा, बोलो। फिर होगा यहाँ पर टू वन, यहाँ पर होगा टू टू, यहाँ पर होगा टू थ्री, यहाँ पर होगा टू फोर होगा। इंटरसेक्शन ए क्रॉस सी कराना है, ए क्रॉस, तो यहाँ पर तुम्हारे पास हो जाएगा क्या, ए का वैल्यू दिया हुआ है वन टू है, यहाँ पर फाइव सेवन है, तो यहाँ पर वन फाइव है, यहाँ पर वन सिक्स, यहाँ पर टू फाइव और यहाँ पर टू सिक्स। ये दोनों में कोई कॉमन है? इसका देखो, इसके पेयर में और इसके पेयर में कोई चीज कॉमन है? नहीं है।
नहीं है।
नहीं है तो ये भी वाला फाइव हो गया तो L H S equal to क्या हो गया? आर एच एस बोलो हाँ चाहे ना? आया समझ में? अगला क्वेश्चन नंबर टू तुम्हारा कह रहा है, जो भी थ्योरम पढ़ा चुके हैं कि ए क्रॉस सी सबसेट होगा बी क्रॉस डी का। तो देखो ए का सारा एलिमेंट, यहाँ देखो ए का सारा एलिमेंट बी में है कि नहीं? यानी तुम कह सकते हो कि ए सबसेट है बी का। और यहाँ पर तुम देखो सी का सारा एलिमेंट डी में है कि नहीं? यानी यहाँ पर सी सबसेट होगा डी का। और सर बता चुके हैं कि यानी यहाँ पर क्रॉस करोगे तो ए क्रॉस सी तो सबसेट हो जाएगा, यहाँ पर बी क्रॉस डी का। यही प्रूफ करना है, वेरीफाई करना है, कर दोगे? यानी आपको पहले ए क्रॉस सी करना है, ए क्रॉस सी करना है, अब बी क्रॉस डी करना है। बोलो हाँ चाहे ना? तो इसके सारे के सारे एलिमेंट इसमें रहेंगे। ये क्लियर हो गया सबको? अब देखो क्वेश्चन नंबर एट कह रहा है, क्वेश्चन नंबर एट कह रहा है कि A is equal to one two है और B is equal to three four है। ए क्रॉस बी निकालना है तो पहले ए क्रॉस बी निकाल दोगे तो क्या हो जाएगा बोलो? वन थ्री हो जाएगा, बोलो। फिर क्या होगा? वन फोर से करेगा, फिर टू थ्री से करेगा और टू फोर से करेगा, तो इस हो गया। उसके बाद बोला है number of subset, number of, तो यहाँ पर नंबर ऑफ सबसेट बोला है तो इस पे एलिमेंट है चार, एलिमेंट क्या है? तो यानी टू के पावर फोर होगा, तो टू के पावर फोर होगा तो कितना होगा? सिक्सटीन होगा। क्वेश्चन नंबर तुम्हारे पास नाइन कह रहा है कि if A and B are two set, number of A is equal to three है, यानी ए के पास तीन एलिमेंट है, ए के पास कितना एलिमेंट है? और बी के पास दो एलिमेंट है, कितना एलिमेंट है? और कह रहा है कि इफ़ यहाँ पर मल्टीप्लाई करके एक्स कॉमा वन और यहाँ वाई कॉमा टू और ये जेड कॉमा वन है, और ए क्रॉस बी है। ए क्रॉस क्या है? तो ए के पास पहला वाला एलिमेंट होगा, ए के पास क्या वाला होगा? तो ए के पास कौन कौन एलिमेंट हो जाएगा जल्दी बताओ। एक्स वाई जेड होगा। और बी के पास कौन कौन एलिमेंट हो जाएगा? दूसरा वाला में वन और टू है ना, तो वन और टू। आया बात समझ में? बोलो। अब उसके बाद ए क्रॉस बी करना है, क्या करना है? तो यानी यहाँ पर तुम्हारे पास एक्स वाई जेड क्रॉस यहाँ पर वन टू कर दोगे, कर दोगे तो यहाँ पर हो जाएगा X comma one, X comma two, Y comma one, Y comma two, Z comma one और जेड कॉमा टू हो जाएगा। अब एक और क्वेश्चन है और लास्टली है, क्वेश्चन नंबर तुम्हारे पास टेन कह रहा है कि the cartesian product A cross A का वैल्यू नाइन है, यानी टोटल वैल्यू क्या है, और वहाँ पर फाउंडेड हुआ है माइनस वन कॉमा जीरो और यहाँ जीरो कॉमा वन। तो find the A remaining element A cross A. तो देखो यहाँ पर तुम्हारे पास क्या करना है कि ए में ए से गुना किया गया है, ए में यानी ए में ए से गुना किया गया है, यानी दोनों एलिमेंट ए का ही, दोनों एलिमेंट क्या है, तो यानी यहाँ पर एलिमेंट देखेंगे तो माइनस वन जीरो और जीरो वन है, बोलो हाँ चाहे ना। और सेट theory में जानते हैं कि एक एलिमेंट को एक ही बार लिखते हैं, एक एलिमेंट को यहाँ पर माइनस वन हो जाएगा और जीरो हो जाएगा और क्या हो जाएगा वन, बोलो हाँ चाहे ना। अब यहाँ पर हम कर देंगे ए क्रॉस ए कर देंगे, A cross minus one zero one को क्रॉस करवा देंगे आपका यहाँ पर माइनस वन जीरो और वन से करा देंगे, तो यहाँ पर गुना हो जाएगा माइनस वन को वन, बोलो माइनस वन को जीरो से, अब माइनस वन को वन से, यहाँ पर हो जाएगा जीरो को माइनस वन से,
ज़ीरो को ज़ीरो से
जीरो को जीरो से और जीरो को वन से, वन को माइनस वन से और वन को जीरो से और वन को वन से होगा।
यानी टोटल आपका हो गया यहाँ पर नौ एलिमेंट हो गया। बोलो हाँ चाहना। तो कह रहा है इसका रिमेनिंग क्या कह रहा है? तो जो पहले से लिखा हुआ है उसको कट कर देंगे। तो माइनस वन ज़ीरो पहले से लिखा हुआ है तो इसको कट कर देंगे, बोलो। और यहाँ पर ज़ीरो वन भी पहले से लिखा हुआ है तो इसको भी कट कर देंगे। तो यहाँ पर रिमेनिंग लिखा जाएगा, यहाँ पर रिमेनिंग क्या लिखा जाएगा? माइनस वन माइनस लिखाएगा, माइनस वन वन लिखाएगा और ज़ीरो माइनस वन लिखाएगा, ज़ीरो ज़ीरो लिखाएगा, वन माइनस वन लिखाएगा, वन ज़ीरो लिखाएगा और वन वन लिखाएगा। लिखाएगा है? तो आपका जो है यह सेट theory का जो cartisian product है वो आपका समाप्त हो गया। कि इसमें हम लोग को cartisian product में कैसे करना था ये आपका समाप्त हो गया। ओम कुमार, ओम
Yes sir.
आ गया। तो 2.2 जो है 2.1 बना लेना है, समझ गया? 2.1 पूरा Complete हो गया है और दो बजे आ जाना है, ठीक है।
Okay sir.